नमस्कार मित्रों, माता रानी की जय हो, माता रानी सबका भला करे, सबका जीवन हंसी खुशी व्यतीत हो, माता रानी सबकी झोली में खुशियां भरे। इसी मनोकामना के साथ आज हम फिर हाजिर हैं आपके लिए एक और vashikaran video लेकर। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि तेल से कैसे होता है vashikaran. तो चलिए शुरू करते हैं। मित्रों, शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक करें ताकि चैनल पर आने वाली सभी तांत्रिक वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। और इसके अलावा अगर आपके जीवन में कोई और प्रॉब्लम है जिसका अनगिनत उपायों के बाद भी आप समाधान नहीं कर पा रहे हो तो आप हमें बेझिझक संपर्क करें। आपकी हर समस्या को जड़ से ख़त्म किया जाएगा और आपके जीवन को फिर से खुशहाल बनाया जाएगा। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। नमस्कार मित्रों, अब बात करते हैं विधि के बारे में। तो विधि में सबसे पहले जानेंगे हम समय। तो समय होगा दिन होगा शुक्रवार, रात्रि 11 बजे का समय होगा। 11 दिन का पूरा उपाय है और पक्ष होगा शुक्ल पक्ष। महीने में दो पक्ष होते हैं, कृष्ण पक्ष, शुक्ल पक्ष। हमें ये उपाय शुक्ल पक्ष के किसी भी शुक्रवार की रात्रि 11:30 से ये उपाय शुरू करना है। और इसमें हमें सामग्री चाहिएगी तेल, रक्षा सूत्र और दीपक। तेल सरसों का यूज़ में लेना है, रक्षा सूत्र जिसे आम भाषा में मोली भी बोला जाता है कई क्षेत्रों में, मोली लेनी है, और दीपक। दीपक हमें अगले दिन कार्य में आएगा तो दीपक अभी नहीं लेना है। तो मित्रों, सबसे पहले तेल को किसी भी छोटे बर्तन में, चाहे कांच का हो, चाहे स्टील का हो, चाहे प्लास्टिक का हो, किसी भी बर्तन में डाल लेना है और उसको अच्छे से बंद कर लेना है। उस बर्तन में पूरे में भरा होना चाहिए तेल। और फिर मोली से लेके उस डब्बे को उस डब्बे पे मोली पूरी तरीके से बांध देनी है। मोली इतनी बांधी है जितनी हम किसी भी पेड़ के तने के बांध सकें। इतनी मोली बांधने के बाद आपको 11:30 बजे ये उपाय शुरू करना है। शुक्रवार की रात्रि पहले दिन का कार्य है। 11:30 बजे आसन बिछाकर उत्तर की ओर मुख करके हमें बैठना है। और ये जो सामान मैंने दिलवाया है, आप पहले दिन ये तेल का डब्बा और मोली जो बंधी हुई है वो रखनी है अपने पास और उसको अपने सीधे हाथ में ले लेनी है। सीधे हाथ में लेकर एक मंत्र बोलना है, अभिमंत्रित करना है इस तेल को, इस मोली को। तो पहले दिन 11:30 से 12 के बीच में आप ये सब कार्य करके उनको अपने सीधे हाथ में ले लो, तेल के डब्बे को और मोली बंधी हुई को, और फिर सीधे हाथ में लेकर इस मंत्र का जाप करो। मंत्र मैं बोल देता हूँ मित्रों, मंत्र में कोई गलती ना हो ये ध्यान रखें कि मंत्र सही होगा तभी कार्य होगा। मंत्र गलत बोल दिया तो बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी। तो क्योंकि तंत्र में मंत्र और तंत्र तभी काम करते जब मंत्र तंत्र का साथ दे और तंत्र मंत्र का साथ दे। तो विधि में कोई गलती ना हो और मंत्र में भी कोई गलती ना हो। तो मित्रों, मंत्र है श्री दिव्य शक्ति ज्वलित दीप, सामने वाले का नाम, वशीभूतम कार्य सफल करिष्यामि। दो सौ इक्यावन बार मंत्र का जाप करना है। मंत्र फिर से बोल देता हूँ। श्री दिव्य शक्ति ज्वलित दीप सामने वाले का नाम वशीभूतम कार्य सफल करिष्यामि। दो सौ इक्यावन बार मंत्र का जाप कर लेने के बाद आपको इस सरसों के तेल के डिब्बे को अपने पास रखकर सो जाना है और फिर दूसरे दिन की सुबह अपने कार्य में लग जाना है। और शाम होते होते सूरज ढलने के बाद दूसरे दिन शनिवार के दिन आपको इस तेल के डिब्बे में से एक दीपक जितना तेल दीपक में डाल देना है और उस दीपक को पीपल के पेड़ के नीचे ले जाके उस दीपक को जलाकर रख के आ जाना है। मित्रों, अंधेरा होने के बाद ही ये कार्य करें। पीपल के पेड़ के नीचे जाएं, उसी तेल को, उसी तेल से दीपक जला के पीपल के पेड़ के नीचे रख के आ जाएं। और फिर आने के पश्चात आपको जितना तेल उसमें अपने बर्तन में कम हुआ है उतना का उतना तेल और डाल देना है और फिर को उस, फिर उसे अच्छी तरीके से बंद करके रात को यही कार्य जो पहले दिन रात को किया था वापस दोहराना है। डिब्बे को अपने सीधे हाथ में लेना है और इसी मंत्र का जाप दो सौ इक्यावन बार करना है। मंत्र सुन लीजिए। मंत्र है श्री दिव्य शक्ति ज्वलित दीप सामने वाले का नाम वशीभूतम कार्य सफल करिष्यामि। दो सौ इक्यावन बार जाप कर लेने के बाद इसी डब्बे को अपने पास रखकर सो जाना है। अगले ग्यारह दिनों तक यह कार्य करने के बाद आपको बारहवें दिन का कार्य, जब ग्यारहवें ग्यारह दिन का कार्य पूरा हो जाए तो बारहवें दिन जब आप रात को ये दीपक जला के रख के आएँ तब दीपक के साथ ये डब्बा भी ले जाएं और ये मोली भी लेके जाएं और उसी पीपल के पेड़ के नीचे इस डब्बे को रख दें। और जो मोली हमने ले रखी थी उस मोली को डब्बे में से निकाल कर उसकी किसी पीपल के पेड़ की तने पे बांध दें। ये बांधने के बाद आप घर आ जाइए। घर आके अपने सीधे हाथ को, सीधे हाथ का मुट्ठी बंद करके इसी मंत्र का दो सौ इक्यावन बार जाप करें। बारहवें दिन का कार्य है मित्रों। ये मंत्र सुन लीजिए। मंत्र है श्री दिव्य शक्ति जलित दीप सामने वाले का नाम वशीभूतम कार्य सफल करिष्यामि। दो सौ इक्यावन बार जाप कर लेने के बाद आपका ये विधि पूरी हो जाएगी और अगले सात दिनों के भीतर भीतर आपको आपके परिणाम मिल जाएंगे। पर मित्रों ध्यान रहे, उन सात दिनों के तक आपको उसी पीपल के पेड़ को कच्चे दूध से सींचना है। आपके परिणाम आपको पूरे मिल जाएंगे और जितना आप उसे चाहते हो, जिसके लिए आप कर रहे हो, वो भी सामने वाला भी आपको उतना का उतना पसंद करेगा, उतना चाहने लगेगा और ख़ुद अपने आप बोलेगा। तो मित्रों ध्यान रहे, विधि में कोई गलती ना हो, विधि करने की नीयत गलत ना हो, क्योंकि गलत नीयत से किया गया कार्य और गलती दोनों बहुत नुकसानदेह हो सकती है। तो मित्रों ध्यान रहे कि गलती और नीयत बिल्कुल भी ना दिखे इसमें।
तो मित्रों, आपका कार्य हो जाएगा। सही से करें, अच्छे से करें, सफल होंगे। मित्रों, विधि को लेकर अगर आपके मन में कोई शंका या सवाल है या आपके जीवन में कोई और प्रॉब्लम है जिसने आपके जीवन को अस्त व्यस्त कर रखा हो और अनगिनत उपायों के बाद भी आपको समाधान नहीं मिला हो, तो आप हमें बेझिझक संपर्क करें। आपकी हर समस्या को हल किया जाएगा। और अगर विधि करते वक्त आपसे कोई गलती हो गई है तो घबराइए मत, आप हमें संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। इसी के साथ जय माता दी मित्रों, माता रानी सबका भला करे, सबकी मनोकामना पूरी हो। मित्रों, अगर आप भी माता रानी को मानते हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि चैनल पर आने वाली सभी तांत्रिक वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। स्क्रीन पर चल रही ज्योतिष से बदले जीवन की पिक्चर को प्रेस करें, आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे। जय माता दी।